हाय फ्रेंड, आप सभी का Nexa Electrical में स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा wiring work rate. अगर हम किसी भी इंडस्ट्री या कॉमर्शियल बिल्डिंग में वायरिंग करते हैं तो उसका हमें कितना रेट क्लेम करना चाहिए। तो ये हमारे पास कई सारे आइटम हैं जिसका हमने हर एक आइटम का एक रेट फिक्स किया है। अगर आप इस रेट पे काम करोगे तो आपका प्रॉफिट होगा, आप प्रॉफिट गेन करोगे। और ये जेन्युइन रेट है, ये ना ही ज़्यादा है ना ही बहुत कम है। इस रेट में आपको काम आसानी से मिल जाएगा। तो सबसे पहला जो हमारा आइटम है, डेढ़ स्क्वायर एम एम वायर लेइंग, जो कि हमारा चार रुपये पर मीटर है। अगर आप डेढ़ स्क्वायर एम एम की वायर लेइंग करते हो तो आप चार रुपया उससे अगर आप क्लेम करोगे तो दे देगा आसानी से। इसी तरह हमारा ढाई या फोर स्क्वायर एम एम वायर है जिसका लेइंग रेट है पाँच रुपये पर मीटर। और हमारा तीसरा है एम एस कंड्यूट लेइंग, जो कि पच्चीस एम एम की जो हमारी एम एस कंड्यूट होती है, अगर आप उसे लगाते हो तो उसका जो रेट है वो पैंतालीस रुपये पर मीटर है। इसी तरह हमारा चौथा है पी वी सी कंड्यूट लेइंग, पच्चीस या उन्नीस एम एम, ये आपका पच्चीस रुपये पर मीटर है। और चौथा पांचवा हमारे पास है चेजिंग ऑफ वॉल, मतलब वॉल की जो हम कटिंग करते हैं उसका रेट है पचास रुपये पर मीटर। और चेजिंग ऑफ आरसीसी, अगर आप आरसीसी की कटिंग करोगे तो एक सौ पचास रुपये पर मीटर, क्योंकि आरसीसी की कटिंग करना आसान नहीं है, बहुत डिफ़िकल्ट है। और हमारा जो है वन टू थ्री मॉडल, ये जो हमारा स्विच सॉकेट है, इसे लगाने का जो है सौ रुपये पर नंबर है। इसमें आपको जो है मॉडुलर बॉक्स भी लगाना होगा, स्विच सॉकेट लगाना पड़ेगा, आपको इसका फेज़ और रियर प्लेट दोनों लगाना पड़ेगा और आपका जो है सौ रुपये पर नंबर मिल जाएगा। तीसरा हमारे पास और हमारे पास अगला जो है three phase T P N D B with M C B के साथ लगाना है, जिसका क्लेम आप करोगे दो हज़ार रुपये पर नंबर। अगला हमारा है single phase S P N D B, ये सिंगल फेस डी बी है, एम सी बी के साथ लगाना है। इसमें एक आपका टू पोल का एम सी बी होगा और छः आपका सिंगल पोल का एम सी बी होगा। इसे लगाने का जो आप चार्ज लोगे वो एक हज़ार रुपये पर नंबर लोगे। अगला हमारा है सीलिंग फ़ैन इंस्टॉलेशन, जो हम छत पे फ़ैन लगाते हैं, इसे लगाने का रेट है तीन सौ रुपया। अगला हमारा है फ़ैन बॉक्स इंस्टॉलेशन, जिस पे हमारा सीलिंग फ़ैन लगता है तो जब हम कास्टिंग करते हैं, लिंटर डालते हैं, तो उस समय जब हम फ़ैन बॉक्स लगाते हैं उसका पर नंबर रेट है पचास रुपये, आप उसे क्लेम कर सकते हो। डीप जंक्शन बॉक्स लगाने का तीस रुपये आप ले सकते हो। इसे लाइटिंग के लिए हर जगह डीप जंक्शन बॉक्स लगाया जाता है, तो उसके लिए आप तीस रुपये क्लेम कर लो।
और फिर उसके बाद हमारा है दो फीट या चार फीट एलईडी लाइट अगर आप लगा रहे हो तो आप डेढ़ सौ रुपया क्लेम कर दो आसानी से। और ये ज़्यादा टाइम नहीं लगता लाइट लगाने में, आसानी से लग जाता है गिट्टी पेच की हेल्प से। और फिर हमारा सी एफ़ एल लाइट, अगर आप कहीं सी एफ़ एल लाइट लगा रहे हो तो आप पचास रुपये ले लो एक लाइट का, एवरेज आ जाता है। एक लड़का एक एक दिन में कम से कम चालीस पचास सी एफ़ एल लाइट लगा देगा आसानी से। और फिर हमारा है सी एफ़ एल होल्डर, अगर आप एक सी एफ़ एल होल्डर लगाते हो तो उसके लिए आप सौ रुपये क्लेम कर दो। ये आपका एक जेन्युइन रेट है जिससे आपको हर जगह काम मिल जाएगा इस रेट पे। और दोस्तों, अगर आप जो है वायरिंग जो है बहुत सी जगह पर अगर आप लोकल गांव में या तो शहर में वायरिंग करोगे तो आप स्क्वायर फीट के हिसाब से करते हो, तो वह आप जो है पंद्रह रुपये स्क्वायर फीट अगर आप करोगे तो आपका मार्जिन आ जाएगा, पंद्रह रुपया सही है। और अगला जो है, या तो आप पर पॉइंट करते हो तो पर पॉइंट अगर आप करोगे तो एक पॉइंट का चार सौ रुपया लेना आप। चार सौ मतलब कि स्विच से ले करके उसका जो पॉइंट होगा, लोड पॉइंट जहाँ पे उसे अपना इक्विपमेंट लगा रहा है, लाइट या फ़ैन, चार सौ रुपया पर पॉइंट होगा। और उसमें जो है एमसीबी का अलग से काउंट होगा। अगर वो मान लो चार सौ नहीं देता तो साढ़े तीन सौ में भी अगर आप कर दोगे तो भी इसमें अच्छा एक प्रॉफिट गेन हो जाएगा। ऐसे पर पॉइंट जो है आप उससे क्लेम कर लो तीन सौ पचास से चार सौ तक। अगर स्क्वायर फीट में आप करते हो तो पंद्रह रुपये से सत्रह रुपये स्क्वायर फीट आप जो है रेट ले लो उससे, इसमें भी आपका प्रॉफिट गेन हो जाएगा। ओके दोस्तों, अगर आपको मेरा चैनल पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मैं और आपके लिए हेल्पफुल वीडियो लाता रहूँगा। Okay, thank you.